हरे कृष्णा फ्रेंड्स, मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल ShivShakti Divine Tarot पे। और आज हम देखेंगे कि हमारे व्यूअर्स के पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं और उनका nextaction आपकी तरफ क्या हो सकता है। व्यूअर्स, ये एक कलेक्टिव रीडिंग है, तो कीप that in mind कि कुछ एनर्जीज आपसे रेजोनेट करेंगी और कुछ नहीं करेंगी। तो अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो आप देखें, और अगर नहीं करता तो आप फिर कोई और रीडिंग देख सकते हो। तो चलिए व्यूअर्स शुरू करते हैं। आप सभी को जैसा पता है कि अभी 222 पोर्टल गया है और 333 पोर्टल, 33 पोर्टल भी अभी गया है। साथ ही साथ महाशिवरात्रि भी अभी आई थी। तो हम देखेंगे कि इन सारे पोर्टल्स का और महाशिवरात्रि का हमारे व्यूअर्स के पार्टनर्स पे क्या असर पड़ा और उनकी करंट एनर्जीज क्या है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि उनकी लाइफ में क्या चल रहा है इन जनरल, फिर देखेंगे कि वो आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, और फिर हम देखेंगे कि उनका nextaction क्या हो सकता है। ओके व्यूअर्स, तो चलिए शुरू करते हैं। हरे कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव, जय माता दी। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स के लाइफ में अभी इन जनरल क्या चल रहा है, उनकी करंट एनर्जीज क्या हैं, वो क्या चल रहा है उनके लाइफ में। प्लीज़ एंजल्स गाइड करें कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स के जीवन में अभी क्या चल रहा है। वन लास्ट शफल, फिर हम देखेंगे कि क्या चल रहा है। ओके, एक कार्ड पहले ही आया था तो fool, very nice, emperor, magician, nice, and ये कुछ कार्ड्स निकल के आ गए हैं तो will take that. And the hermit, two of cups, the moon and three of cups. काफ़ी सारी डिफरेंट एनर्जीज निकल के आई हैं जो मैं बताऊंगी। मेरे जो कुछ व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स के लाइफ में कुछ तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में हैं, कुछ अभी बहुत ज़्यादा परेशान हैं और कंटिन्यूसली सोच रहे हैं। ये उन व्यूअर्स के लिए हैं जिनकी बात नहीं हो रही है अभी, या जो ऑन ऑफ सिचुएशन में है, या काफ़ी समय पहले ब्रेकअप हो रखा है, या अभी बिल्कुल नो कम्युनिकेशन में है, तो वो आपके पार्टनर्स भी काफ़ी ज़्यादा परेशान मुझे दिख रहे हैं। और कोई ना कोई कार्मिक साइकिल है जो वो एंड कर रहे हैं, या अभी किसी ना किसी कार्मिक साइकिल में वो हैं, लेकिन वो कंटिन्यूसली सोच रहे हैं, आइसोलेशन में हैं और काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं।
दूसरी जो एनर्जी मुझे दिख रही है कि कुछ व्यूअर्स के जो पार्टनर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा, अगर उनकी बात हो रही है तो काफ़ी ज़्यादा रूड बिहेव कर रहे होंगे, ऑन ऑफ चल रहा होगा और काफ़ी ज़्यादा रूड एनर्जी है उनकी। और, और आपसे वो बात करके कभी आपको ब्लॉक कर रहे हैं या वो ऑनलाइन आके रिप्लाई नहीं दे रहे हैं, इस एनर्जी में मुझे दिख रहे हैं। कुछ व्यूअर्स के जो पार्टनर्स हैं वो थर्ड पार्टी में हैं बिल्कुल, और वो इन्जॉय कर रहे हैं, भले ही आप nocontact में हैं या कॉन्टैक्ट में हैं, वो इन्जॉय कर रहे हैं, अपनी लाइफ को जी रहे हैं, काफ़ी बैलेंस्ड है, करियर पे फोकस कर रहे हैं और कुछ तो है जो वो सेलिब्रेट कर रहे हैं। कुछ व्यूअर्स के जो पार्टनर्स हैं वो ऐसी एनर्जी में हैं कि अगर वो सेपरेशन में भी हैं तो भी आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। कहीं ना कहीं उन्हें रिग्रेट है कि सारी चीज़ें ख़त्म हो गई, हम आ, बात नहीं कर रहे, और कहीं ना कहीं वो एक नई शुरुआत को भी मैनिफेस्ट करते हुए मुझे दिख रहे हैं, जैसा कि यहाँ कार्ड्स आए हैं। और कुछ जो हमारे व्यूअर्स हैं वो जो नया स्टार्ट करना चाह रहे हैं <laughs> वो काफ़ी ज़्यादा प्यार भरी एक फिर शुरुआत करना चाह रहे हैं। मुझे रिकन्सिलिएशन की एनर्जी दिख रही है यहाँ पे। और जिनकी बात हो रही है, कुछ मेरे व्यूअर्स ऐसे हैं कि जिनकी बात हो रही है वो बहुत अच्छे से बात हो रही है और सब कुछ बहुत बैलेंस्ड है, इक्वल गिव एंड टेक है। और अगर नहीं है तो आपके पार्टनर्स ऐसा मैनिफेस्ट करते हुए मुझे दिख रहे हैं। तो ये सारी एनर्जीज आई हैं। और एक, एक एनर्जी ऐसी भी है कि आपके जो पार्टनर हैं वो काफ़ी ज़्यादा एरोगेंट हो सकते हैं, सॉरी टू से, कुछ लोगों के लिए। और करियर वाइज वो बहुत परेशान हैं, ये मुझे दिख रहा है, और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन में हैं, एक अच्छा करियर भी मैनिफेस्ट करने का सोच रहे हैं, कर रहे हैं। तो ये एनर्जी भी मुझे दिख रही है यहाँ पे। अब देखते हैं कि वो आपकी तरफ क्या फील कर रहे हैं, आपके लिए करंट एनर्जीज क्या है आपके पार्टनर्स की, वो भी चेक करते हैं व्यूअर्स। I hope कि सारे कार्ड्स आपको विजिबल हैं यहाँ पे। So let's see, angels please guide करें कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स जो हैं वो उनके लिए अभी क्या फील कर रहे हैं, उनकी जो है करंट एनर्जीज क्या है मेरे व्यूअर्स के लिए। प्लीज़ एंजल्स गाइड करें, एंजल्स प्लीज़ गाइड करें। राधे कृष्णा, हर हर महादेव, जय ShivShakti, जय माता जी, जय माता दी।
हमारे व्यूअर्स के पार्टनर्स की करंट एनर्जीज उनके लिए क्या है, मेरे व्यूअर्स के लिए क्या है उनके पार्टनर्स की current energies. Some more shuffles, angels please guide करें। Okay, one last shuffle. Okay, <laughs> यानी आप ये सारे कार्ड्स गिर गए और एक कार्ड कोई अनफोल्ड हुआ है, वो मैं लेना चाहूँगी। Okay, two of wands. So viewers, आपके कुछ व्यूअर्स के पार्टनर्स की तो energies all over the place है, काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा विचार करते हुए दिख रहे हैं क्योंकि सारे कार्ड्स गिर गए थे मेरे। तो विल सी कि और कौन से कार्ड्स आते हैं। Few more shuffles and then we'll take some cards. Angels please guide करें कि हमारे व्यूअर्स के पार्टनर्स की करंट एनर्जीज उनके लिए क्या है। Two more shuffles. Okay, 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 एक और कार्ड कोई अनफोल्ड हो रखा है यहाँ पे। यस, मुझे दिख गया था। And bottom of the deck we have ace of cups. Beautiful, beautiful viewers, I hope कि आपको कार्ड्स दिख रहे होंगे। तो आई विल एक्सप्लेन अगेन, <laughs> काफ़ी सारी एनर्जीज निकल के आई हैं, तो one by one I will explain. See, मेरे जो कुछ व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स जो हैं वो थर्ड पार्टी में हो सकते हैं, ठीक है। मुझे यहाँ थर्ड पार्टी दिख रही है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सबके पार्टनर्स हों। अब अगर आपके पार्टनर नहीं है थर्ड पार्टी में तो उन पर शक मत करने लग जाना, क्योंकि ये कलेक्टिव रीडिंग है। और, अ, अगर मैं साइंस की बात करूँ सबसे पहले तो साइंस मुझे सब दिख रहे हैं यहाँ पे। एक्वेरियस, जेम-, जेमिनाई, लीब्रा। एक्वेरियस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और कैंसर, पाइसीज, स्कॉर्पियो ये भी है। एंड, uh, अगर हम बात करें तो फायर साइंस भी है, एरीज, सेजिटेरियस मुझे यहाँ काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। और, uh, मुझे अर्थ साइन यहाँ पे नहीं दिख रहा ज़्यादा, लेकिन साइंस सारे हैं। अर्थ साइन में मुझे टॉरस दिख रहा है काफ़ी ज़्यादा, अ, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग। और अगर इन साइंस में अगर, अ, आपके पार्टनर का या आपका साइन नहीं आता है तो बिल्कुल निराश होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि कलेक्टिव रीडिंग है। अगर आपसे रेजोनेट करे तो बिल्कुल ये आपके लिए है। तो अगर मैं बात करूँ तो मुझे यहाँ थर्ड पार्टी दिख रही है कुछ केसेस में, और कहीं ना कहीं आपके पार्टनर्स का दिल काफ़ी ज़्यादा टूटा हुआ है, ठीक है, और वो मूव ऑन करना चाह रहे हैं।
आपसे मूव ऑन करना चाह रहे हैं। मुझे मूव ऑन की एनर्जी दिख रही है। कुछ व्यूअर्स के जो पार्टनर्स हैं वो मूव ऑन करना चाह रहे हैं, या तो उनके रीज़-, अ, रीज़न ये हो सकता है कि आपके कास्ट अलग हैं, या आप लॉन्ग डिस्टेंस में मुझे दिख रहे हो, अ, या कोई मदर या फादर फिगर है जिनकी वजह से वो नहीं, अ, आ पाएंगे आप तक। इस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा सैड भी हैं व्यूअर्स, या यहाँ किसी किस्म का धोखा हुआ है, या आपकी तरफ से या उनकी तरफ से, जिन, जिसका उन्हें रिग्रेट है। वो आपको मिस बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, बट वो आपकी तरफ मुड़कर अभी मुझे नहीं लगता कि कुछ समय तक आएंगे। It will take some time. अभी वो काफ़ी ज़्यादा सैड हैं। तो मुझे एक, अ, ये एनर्जी दिख रही है जहाँ वो खुद को हील कर रहे हैं। कुछ व्यूअर्स के जो पार्टनर्स हैं वो लॉन्ग डिस्टेंस में हैं और, अ, कहीं ना कहीं वो सोच रहे हैं, अ, इस रिलेशनशिप के बारे में, खुद को हील भी कर रहे हैं लेकिन सोच रहे हैं, और वो ट्रैवल करके आने का भी सोच रहे हैं। और एक बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी आई है क्योंकि we have two aces here, as you can see, ace of cups and ace of wands. तो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन मुझे दिख रहा है व्यूअर्स, और काफ़ी ज़्यादा इमोशंस भी दिख रहे हैं मुझे यहाँ पे। तो एक एनर्जी ऐसी भी है कि वो आपको कुछ ऑफ़र करना चाह रहे हैं और एक न्यू स्टार्ट करना चाह रहे हैं, और ये जो ऑफ़र होगा उसमें वो आपको कमिटमेंट देना चाह रहे हैं। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत एनर्जी मुझे दिख रही है कि आपकी तरफ वो बढ़ना तो ज़रूर चाह रहे हैं, ऐसा वो सोच ज़रूर रहे हैं। तो एक बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी आपकी तरफ निकल कर आई है। लेकिन हाँ, कुछ व्यूअर्स के पार्टनर्स जो हैं वो मूव ऑन करने का भी सोच रहे हैं, या तो, अ, एक एनर्जी मुझे ये भी दिख रही है कि वो थर्ड पार्टी से मूव ऑन करके आपकी तरफ आएंगे। और मुझे ट्रैवल के चांसेस बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं क्योंकि लॉन्ग डिस्टेंस मुझे दिख रहा है। आप डिफरेंट सिटीज़ में हो सकते हो, आप डिफरेंट कंट्रीज़ में हो सकते हो। द स्टार कार्ड यहाँ पे ये दिखा रहा है कि प्यार तो बहुत ज़्यादा है, हीलिंग भी चल रही है और कहीं ना कहीं आपको याद करके कुछ ऑफर करने का सोच भी रहे हैं। तो आपसे जैसे रेजोनेट करे आप वैसे लो, लेकिन एक बहुत, अ, बस कुछ लोगों के लिए ऐसा है कि वो आपसे मूव ऑन करना चाह रहे हैं व्यूअर्स, नहीं तो एनर्जी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। वो थर्ड पार्टी से मूव ऑन करके भी आपकी तरफ आना चाह रहे हैं। तो लेट्स सी कि उनका nextaction आपकी तरफ क्या हो सकता है। एंजल्स प्लीज़ गाइड करें कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स का nextaction उनकी तरफ क्या हो सकता है, क्योंकि एनर्जीज तो बहुत खूबसूरत निकल के आई हैं। <laughs> तो आई होप कि एक्शन भी, nextaction भी काफ़ी अच्छा आए। ओके एंजल्स प्लीज़ गाइड करें कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स का nextaction क्या होगा उनकी तरफ।
We'll shuffle few more times. Angels please guide करें कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स का nextaction उनकी तरफ क्या हो सकता है। ओके, एक कार्ड अनफोल्ड हुआ है। One more shuffle and we'll take some cards. Beautiful, beautiful energy. <laughs> And देखिए, we again we have two of wands जो पहले आया था, and again we have five of cups जो पहले आया था। Okay, fine. Again we have three of swords again, and we have tower. Tower card है हमारे पास, and ace of swords, and bottom of the deck we have queen of wands. So we have king and we have queen. इसे भी मैं ले ही लेती हूँ। <laughs> And again we have ace of pentacles, and we have <laughs> six of wands, and we have nine of cups, and six of swords, and <laughs> wow, इतने ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं। We have four of wands. Twin flame या सोलमेट कनेक्शन में हो सकते हैं आप लोग। इतने ब्यूटीफुल कार्ड्स आए हैं बॉटम ऑफ द डेक से। बहुत खूबसूरत एनर्जी है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत एनर्जी है। सो लेट्स सी, सबसे पहले तो किंग एंड क्वीन है यहाँ पे। <laughs> दैट्स ऑसम। मैं थोड़ा कार्ड्स को, अ, सही तरीके से सजा लूँ एक बार। Okay, so now I will explain कि क्या हो रहा है यहाँ पे। देखिए, कुछ जो, अ, मेरे व्यूअर्स हैं, उनके जो पार्टनर्स हैं, वो उनके लाइफ में अभी टावर मोमेंट आ रखा है। उनके करियर में हो सकता है, या आपके रिलेशनशिप में हो सकता है, या थर्ड पार्टी में भी हो सकता है। तो अभी वो काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनका दिल अभी बहुत ज़्यादा टूटा हुआ है। तो आई डोंट थिंक कि वो अभी कोई भी, अ, अ, एक्शन आपकी तरफ लेंगे। वो अभी सोचेंगे, काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं। और आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस में, डिफरेंट सिटीज़ में, जैसा मैंने कहा, वो हो सकता है, क्योंकि फिर से वही कार्ड्स आए हैं काफ़ी सारे। तो कुछ व्यूअर्स के जो पार्टनर्स हैं वो अभी, सॉरी टू से, <laughs> लेकिन मैं, अ, बिल्कुल ब्लंट हूँ, मैं बिल्कुल सच बोलती हूँ क्योंकि मेरा काम है आपको सच बताना। तो वो अभी मुझे एक्शन लेते हुए नहीं दिख रहे हैं। आपको अभी थोड़ा और पेशेंस रखना पड़ेगा। और मुझे आपके लिए एक चैनल मैसेज आया है कि आप सभी भी बहुत परेशान हैं इस, अ, रिलेशनशिप को लेकर। प्लीज़ लेट इट गो। अभी उनको थोड़ा टाइम दीजिए, इस रिलेशनशिप को टाइम दीजिए और आप अपनी हीलिंग करिए, क्योंकि यहाँ हीलिंग मुझे बहुत रिक्वायर्ड दिख रही है व्यूअर्स। आपकी तरफ से हीलिंग की कमी है और कहीं ना कहीं आपके लाइफ में भी इस वजह से टावर मोमेंट आ रखा है। आपको भी इस एनर्जी से निकलने की ज़रूरत है।
तो या आप चक्रा मेडिटेशन करिए, क्योंकि मुझे यहाँ पे एक स्पिरिचुअल कनेक्शन भी दिखा है, ट्विन फ्लेम एनर्जी, जिस पे हम ट्विन फ्लेम कनेक्शन पे हम आ, फिर कभी रीडिंग और करेंगे, तो मैं उस बारे में आपको अच्छे से बताऊंगी क्या होती है चक्रा हीलिंग और कैसे हम ट्विन फ्लेम कनेक्शन जो हमारा है उसमें जो डिवाइन मैस्कुलिन है उनकी अवेकनिंग में उनकी हेल्प कर सकते हैं और हमारा परमानेंट रीयूनियन हो सकता है। तो ठीक है, एक एनर्जी तो ऐसी निकल कर आई है कि अ, अभी वो कोई एक्शन लेते हुए मुझे नहीं दिख रहे हैं। दूसरी एनर्जी जो मेरे पास आई है कि बहुत जल्दी कम्युनिकेशन होगा आपके बीच में और बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आएगी और वहाँ पे झगड़ा होने के चांसेस मुझे बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं। अगर आप nocontact में और बहुत दिनों के बाद आपकी अगर अ, बात हो रही है या आप ऑन ऑफ में हैं और आपकी बात हो रही है, तो वहाँ पे क्लैरिटी ज़रूर आएगी उस कम्युनिकेशन से, लेकिन हाँ कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं जिससे झगड़ा हो जाए, इसीलिए आप ज़रूर पेशेंस रखिएगा। और उनकी तरफ से मुझे दिख रहा है कि वो थोड़ा ब्लंट हो सकते हैं। और मुझे दिख रहा है कि एक कम्युनिकेशन ऐसा आता वो भी जो मुझे थर्ड एनर्जी दिख रही है, वहाँ एक ऐसी कम्युनिकेशन मुझे आते हुए दिख रही है जहाँ क्लैरिटी आएगी और वो क्लैरिटी जो होगी वो एक कमिटमेंट में बदल जाएगी, ये मुझे दिख रहा है। लेकिन हाँ, लड़ाई हो सकती है यहाँ पे भी, तो कीप that in mind कि थोड़ा सा आप संभल कर बात करें और ज़्यादा रिएक्ट ना करें, क्योंकि रिश्ता ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए, है ना। और मुझे किंग और क्वीन यहाँ पे दिख रहे हैं और अभी यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स की भी एनर्जी आई थी, तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन मुझे दिख रहा है और एक एक्शन वाली एनर्जी भी दिख रही है मुझे कि वो एक्शन लेंगे, बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोच रहे हैं, एक हैप्पी फैमिली के बारे में सोच रहे हैं, तो बहुत खूबसूरत एनर्जी निकल के आई है। तो आपके पास एक्शन लेते हुए मुझे वो दिख रहे हैं, कॉल या टेक्स्ट आ सकता है। और हाँ, ऐसा मत आप सोचना, कुछ व्यूअर्स के लिए तो बहुत अच्छी बात होगी, क्लैरिटी आएगी, लड़ाई भी होगी तो सब फिर सेटल हो जाएगा, लेकिन कहीं मुझे ऐसा भी दिख रहा है कि व्यूअर्स एक छोटा सा टेक्स्ट या छोटा सा कुछ ऐसी छोटी सी बात हो सकती है सिर्फ, वो बहुत बड़ा सा कुछ इमोशनल सा नहीं होगा <laughs> कुछ इमोशनल सा मैसेज या ऐसा कोई कॉल। तो आप भी ऐसी गलती मत करना कि अगर वो थोड़ी बहुत फ्रेंडली वे में आपसे बात करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप बिल्कुल ही लंबे लंबे टेक्स्ट करने लगो। हमें चेजिंग एनर्जी में नहीं जाना है, राइट? हमें बैलेंस रहना है और अगर आप बैलेंस अगर रहेंगे, बैलेंस बनाकर चलेंगे तो बिल्कुल ही आपका यूनियन होगा। तो मुझे यहाँ यही दिख रहा है कि काफ़ी लोगों की जिनकी बात हो रही है, देखिए उनका तो बहुत अच्छा मुझे कमिटमेंट सॉलिड ऑफर आता हुआ दिख रहा है। ज़्यादातर मुझे बात बंद दिख रही है क्योंकि टावर मोमेंट आ रखा है और कुछ लोग अभी एक्शन नहीं लेंगे। और जहाँ ऑन ऑफ सिचुएशन है या जो एक्शन लेते हैं वहाँ लड़ाई भी हो रही है, मुझे ये दिख रहा है कि लड़ाई होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो आपको क्योंकि दिल भी आपका टूट सकता है अगर बात होगी और लड़ाई होगी तो, तो कीप that in mind कि आप ज़्यादा ब्लंट ना बोलें और आप बिल्कुल शांत रहें तो ज़्यादा अच्छा होगा व्यूअर्स। तो या ये थी आज की रीडिंग। और मैं बता दूं कि ये कितने समय में होगा, तो कुछ लोगों के लिए ये देखिए थ्री टू टेन डेज़ के अंदर मुझे दिख रहा है। Three days to ten days के अंदर आपके जो पार्टनर्स हैं वो मुझे एक्शन लेते हुए दिख रहे हैं और एक बहुत सॉलिड कमिटमेंट विक्ट्री के साथ मुझे दिख रहा है। इन दोनों कार्ड से, इन तीनों कार्ड से ही मुझे दिख रहा है। दो एसेज हैं हमारे पास, एक सॉलिड कमिटमेंट एक हैप्पी फैमिली के साथ दिख रहा है। लेकिन व्यूअर्स मैं ये कहना चाहूँगी, ऊप्स, मैं ये कहना चाहूँगी कि थोड़े एरोगेंट हो सकते हैं आपके पार्टनर, सॉरी टू से, और वो थोड़ा you know आपसे रूड होकर बात कर सकते हैं, तो आप थोड़ा वो ध्यान रखना। तो three days to ten days के अंदर मुझे लगता है कि कम्युनिकेशन आनी चाहिए। तो व्यूअर्स ये थी आज की रीडिंग। अगर आपको आज की रीडिंग पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल ShivShakti Divine Tarot को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि रोज़ मैं रीडिंग्स डालूं और रोज़ आप, आपको थोड़ी बहुत भी लेकिन गाइडेंस मिल सके एंजल्स की तरफ से। और लाइक और कमेंट ज़रूर करें अगर रेजोनेट किया है तो। And thank you so much. आप अपना ख्याल रखें एंड हर हर महादेव, जय माता दी, हरे कृष्णा, राधे राधे। आप सभी अपना बहुत सारा ख्याल रखें और जल्द ही मैं आऊँगी दूसरी रीडिंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, ख्याल रखें, हरे कृष्णा।